दोस्तों, अगर आप फ़ोन खरीदने का सोच रहे हो तो यहाँ पे मेरे पास लिस्ट है 2020 में उन फोन्स की जो आप अभी इस समय मार्केट में जाके परचेज कर सकते हो। जी हाँ, यानी कि 2020 के सभी फोन्स हर बजट कैटेगरी के अंदर कौन कौन से बेस्ट हैं, सबके बारे में बात करने वाले हैं। और अगर हाँ कोई सा भी फोन खरीदने का सोच रहे हो ना, तो सबके जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, तो वहां पे जाके आप इन फोन्स को परचेज कर सकते हो। तो वेल, वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और सबसे पहले बात करें सात आठ हज़ार दस हज़ार रुपये के बजट में, तो यहाँ पे कौन सा फोन खरीद सकते हो? तो यहाँ पे आंख बंद करके रिकमेंडेशन किया जा सकता है Micromax के इन वन बी का। सात हज़ार में भी अच्छा फोन है, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आठ हज़ार वाला खरीदिए, फोर जी बी रैम वाला, वहाँ पे आपको प्रॉपर android मिलेगा। लेकिन ऑन पेपर ये फोन है ना काफ़ी बढ़िया, और सबसे अच्छी बात है यहाँ पे आपको स्टॉक android देखने को मिलता है। मोटोरोला का ई सेवन प्लस साढ़े नौ हज़ार रुपये में वो भी काफ़ी सही फोन है। moto जी नाइन पावर, ये कुछ ऐसे फोन है जिनमें आपको स्टॉक android देखने को मिलता है और दस हज़ार की कीमत के आसपास होते तो आप इन फोन को खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्टॉक android नहीं चाहिए तो यहाँ पे poco Realme के भी ऑप्शन बताता हूँ। poco का सी थ्री ले सकते हैं यहाँ पे आप, और Realme का नार्जो ट्वेंटी ए, इनमें आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी। स्पेशली नार्जो ट्वेंटी ए, इसके अंदर जो प्रोसेसर है ना वो आपको काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। तो यार ये कुछ फोन है जिन्हें मैं दस हजार से कम की कीमत के अंदर रिकमेंड करता हूँ। लेकिन दस हजार के ऊपर जाए तो ग्यारह हजार में तो आप लोगों को मालूम है In Note 1 आता है। कुछ क्वालिटी कंट्रोल के इश्यूज आए थे, लेकिन देखा तो काफी सही फोन है जिसे परचेज किया जा सकता है। ग्यारह हजार रुपए के हिसाब से काफी अच्छी वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करता है। लेकिन वहीं बात करें दस हजार से अगर बजट अगर आपको ऊपर नहीं जा सकता, यहाँ पे redmi 9 प्राइम भी एक अच्छा फोन है जो कि मीडियाटेक के हीलियो जी एट्टी प्रोसेसर के साथ आता है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी आती है, फुल एच डी प्लस डिस्प्ले आता है, वो भी काफ़ी बढ़िया फोन है। लेकिन बात करें दस हज़ार के ऊपर या फिर ग्यारह बारह हज़ार में एक और फोन की रिकमेंडेशन, तो ऑब्वियसली poco एम टू है जो कि redmi 9 प्राइम का ही रीब्रांडेड वर्जन है with more RAM and more storage. और यहाँ पे आपको poco का एम टू प्रो भी देखने को मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा फ़ोन है। जहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि poco की कि आपको Mi देखने को मिलता है, लेकिन Mi के अंदर एड्स देखने को नहीं मिलते, बस यहाँ पे आपको ब्लोटवेयर्स वगैरह देखने को मिलते हैं, तो ये भी एक चॉइस है। लेकिन वहीं अगर हम बात करें Realme में, Realme में नार्जो 20 का अच्छा फ़ोन है और नार्जो 20 प्रो भी एक अच्छा फ़ोन है जो कि लगभग पंद्रह हज़ार का आपको देखने को मिलता है। और नार्जो 20 प्रो में अच्छी बात है कि 65 वॉट की जो अल्ट्रा डार्ट चार्जिंग होती है वो देखने को मिलती है। साथ ही साथ मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर और नाइन्टी हर्ट्ज का refresh rate display. Similar price पे आपको Realme 7 देखने को मिलता है, ऑलमोस्ट सिमिलर स्पेसिफिकेशन है, पर उसमें 65 वॉट की चार्जिंग देखने को नहीं मिलती। लेकिन जो Realme 7 है ना, उसके अंदर जो कैमरा है वो बेटर मिलता है और जो बिल्ड क्वालिटी वो बेटर देखने को मिलती है, तो यहाँ पे एक ताकत हो जाती है। redmi में बात करें तो redmi में redmi Note 9 भी काफ़ी अच्छा फ़ोन है, पर उससे कंपैरिजन में मैं रिकमेंड करूँगा कि In Note 1 ले लो और Redmi Note 9 Pro भी और Pro Max भी है जिसमें स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी का प्रोसेसर मिलता है। और वहाँ पर भी कंपैरिजन करूँगा कि अगर poco का एम टू प्रो नहीं मिल रहा है ना तो ही Redmi Note 9 Pro या Pro Max के ऊपर जाइए, ये एक बात हो जाती है। वहीं बात करें सैमसंग के फ़ोन्स में, पंद्रह हज़ार से कम में सैमसंग का एक फ़ोन काफ़ी अच्छा जो कि है एम ट्वेंटी वन, तेरह चौदह हज़ार तक मिलता है, कभी वो बारह हज़ार का भी मिल जाता है, वो फ़ोन काफ़ी बढ़िया है। एम थर्टी वन भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन अगर आपकी मेन प्रायोरिटी कैमरा पंद्रह हज़ार से कम ने Best possible display, best possible camera चाहते हो, एफ फोर्टी वन भी काफ़ी अच्छी चॉइस है। बस कमी यहाँ पे है कि यहाँ पे आपको एक्सिनोस का नाइन सिक्स इलेवन मिलता है, लेकिन डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है, कैमरा काफ़ी अच्छा है, बैटरी काफ़ी अच्छी है। तो अगर ये प्रायोरिटी है ना, सैमसंग का फ़ोन भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पे हो जाता है। लेकिन पंद्रह हज़ार से ऊपर बात करें तो यहाँ पे एम थर्टी वन ऐसे, जिसके अंदर भी कैमरा भी काफ़ी अच्छा दे रखा है और यहाँ पे आपको थोड़ा मॉडर्न लुकिंग डिज़ाइन भी देखने को मिलता है और AMOLED स्क्रीन तो है ही। वैसे बात की जाए तो बीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पे आपको Realme का सेवन प्रो भी देखने को मिलता है, जिसमें आपको AMOLED स्क्रीन देखने को मिलती है, सिक्सटी फाइव वॉट की फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलती है, वो भी काफ़ी सही फ़ोन है। लेकिन बात करें पंद्रह से बीस हज़ार की रेंज में जो सबसे तगड़ा जो फ़ोन मेरे को लगता है ना, वो लगता है poco एक्स थ्री। यहाँ पे आपको सेवन थर्टी टू जी का प्रोसेसर देखने को मिलता है। फ़ोन थोड़ा सा भारी होता है, लेकिन बात की जाए तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले, बढ़िया कैमरा, सारा का सारा एक अच्छा पैकेज आपको poco के फ़ोन के अंदर देखने को मिलता है। और बीस हज़ार से ऊपर बात करें, ऑब्वियसली यहाँ पे moto जी का जो नया फाइव जी फ़ोन आया है लेटेस्ट वाला, बीस इक्कीस हज़ार रुपये में जो मिलता है, स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी के साथ आता है, स्टॉक android देखने को मिलता है, वो काफ़ी अच्छा फ़ोन है। बीस से पच्चीस के बीच में अगर आपको twenty one twenty two thousand में एम फिफ्टी वन मिल जाए सैमसंग का, वो भी काफ़ी बढ़िया फ़ोन है। प्रोसेसर भी अच्छा है, डिस्प्ले भी अच्छा है, बैटरी भी अच्छी है, कैमरा भी अच्छा है। ओवरऑल बात की जाए तो complete value for money phone है। बीस इक्कीस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पर अगर एम फिफ्टी वन अगर आपको मिल रहा है। लेकिन अगर आप बात करें पच्चीस हज़ार बजट है, यहाँ पे अनडाउटेडली OnePlus Nord काफ़ी अच्छा फ़ोन हो जाता है। नाइन्टी हर्ट्ज का एक AMOLED स्क्रीन देखने को मिल रही है, कैमरा अच्छा देखने को मिल रहा है, साथ ही साथ यहाँ पे आपको सेवन सिक्सटी फाइव जी का फाइव जी प्रोसेसर भी देखने को मिल रहा है और ऑक्सीजन ओएस तो है ही यहाँ पे। लेकिन बात करें पच्चीस से तीस के बीच में ऑफलाइन में भी काफ़ी एक नया फ़ोन अच्छा है जो कि है vivo का वी ट्वेंटी प्रो। अगर आपको ऑनलाइन में फ़ोन नहीं खरीदना और ऑफलाइन में खरीदना चाहते हो और twenty six twenty seven thousand में vivo का वी ट्वेंटी प्रो अगर आपको ऑफलाइन मार्केट में पड़ रहा है, इस फ़ोन के ऊपर चले जाइए, काफ़ी बढ़िया फ़ोन हो सकता है। लेकिन बात करें vivo से बढ़ के आगे दूसरे फ़ोन जैसे Realme का X three, X three super zoom पे, वो फ़ोन भी काफ़ी अच्छे है, एक्स टू प्रो भी अच्छा है। लेकिन प्रॉब्लम बस इन फ़ोन के साथ है कि इनकी जो अवेलेबिलिटी ना वो ढंग से हो नहीं पाती। अगर अवेलेबल है मार्केट के अंदर डेफिनेटली लिया जा सकता है, लेकिन लास्ट टाइम मैंने चेक किया ना, ये फ़ोन इतने रेडिली अवेलेबल होते नहीं है। ये बहुत जो Realme के जो फ़ोन्स होते हैं ना, बहुत जल्दी जल्दी डिसकंटिन्यू होते हैं। लेकिन बात करें तीस हज़ार से ऊपर के प्राइस पॉइंट पे, आईकू का फ़ोन काफ़ी अच्छा चॉइस हो सकता है, स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव है। कमी बस यहाँ पे एक थी कि आपको सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले देखने को मिलता था और यहाँ पे सिंगल मोनो स्पीकर था। लेकिन बात करें थर्टी फाइव थाउजेंड से लेकर फोर्टी थाउजेंड पे, Mi ten T, Mi ten T Pro काफ़ी बढ़िया चॉइस हो जाते हैं। Mi टेन टी ऑब्वियसली दोनों फोन में वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का डिस्प्ले, स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव है। जो Mi टेन टी प्रो उसमें हंड्रेड एंड एट मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है और फोर्टी थाउजेंड की रेंज में Mi टेन टी प्रो काफ़ी अच्छी चॉइस है। लेकिन हाँ, इसमें हाई रिफ्रेश रेट डिस्प्ले है, लेकिन एल सी डी डिस्प्ले देखने को मिलता है, AMOLED देखने को नहीं मिलता। चालीस हज़ार के ऊपर के बजट में बात करें, OnePlus एट्टी काफ़ी अच्छी चॉइस है।
OnePlus eight T में वन ट्वेंटी हर्ट्ज का AMOLED स्नैपड्रैगन 865 है और 65 वॉट की जो वॉप चार्जिंग होती है ना, वो देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी यूनिक बना देती है इस फोन को। और इसके साथ ही 50,000 के प्राइस पॉइंट पे या उससे ऊपर बात करें तो OnePlus 8 Pro आज भी काफ़ी अच्छा चॉइस है, जहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले मिलता है, क्वाड एच डी प्लस रेजोल्यूशन का डिस्प्ले, काफ़ी बढ़िया कैमरा देखने को मिलता है, यहाँ पे अच्छी बैटरी देखने को मिलती है, डिज़ाइन अच्छा, ऑक्सीजन ओएस अच्छा है, ओवरऑल आपको काफ़ी अच्छा phone OnePlus 8 Pro देखने को मिलता है। लेकिन अगर गेमिंग वगैरह करनी है पचास हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पे R O G phone 3, फिलहाल के समय में इंडिया में पबजी बैन है, लेकिन अगर फिर भी आप गेमिंग फ़ोन खरीदना चाहते हो one forty four hertz refresh rate के साथ R O G phone 3 is a very good phone. लेकिन बात करें सैमसंग का फ़ोन चाहिए, पचास हज़ार से कम में सिर्फ एक ही अच्छा फ़ोन है एस ट्वेंटी एफ ई, काफ़ी बढ़िया फ़ोन है। और इससे ज़्यादा अगर पैसा खर्चा करना है और सैमसंग का ही फ़ोन लेना है, एस ट्वेंटी प्लस एक अच्छा चॉइस हो जाता है। इसके बाद नोट ट्वेंटी, नोट ट्वेंटी अल्ट्रा थोड़े से महंगे फ़ोन लगते हैं, इसलिए उन्हें रिकमेंड करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर आपको एस पेन ही चाहिए तो नोट ट्वेंटी से बेटर है नोट ट्वेंटी अल्ट्रा के ऊपर जाइए। वहीं बात करें iPhone की, यहाँ पे आज के समय मार्केट में iPhone एस ई मौजूद है, iPhone 11 है, iPhone 12 है। इनमें से iPhone एस ई भी अच्छा है, iPhone 11 भी अच्छा है। और मार्केट में अगर आपका कोई नया iPhone ही खरीदना है ना, iPhone 12 भी काफ़ी अच्छी चॉइस हो जाता है। iPhone 12 प्रो, प्रो मैक्स भी अच्छे, काफ़ी ज़्यादा महंगे हो जाते हैं। iPhone 12 मिनी भी है, वो थोड़ा छोटा हो जाता है। लेकिन iPhone 12 है ना, मेरे को पर्सनली फ़ोन काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और किसी को अगर iPhone खरीदना है और एक लाख रुपए से कम बजट है तो ऑब्वियसली iPhone 12 एक काफ़ी अच्छी चॉइस हो जाता है। और डेफिनेटली अगर आपका एक लाख रुपए के ऊपर बजट और फ़ोन ही खरीदना है एक लाख रुपए के ऊपर का, 12 का प्रो मैक्स ले लो, या फिर मैं ये कहूँगा यार कुछ नया लो और गैलेक्सी Z फोल्ड क्यों ट्राई क्यों नहीं करते, फोल्डिंग फ़ोन भी आपको देखने को मिलेगा, वो भी मार्केट के अंदर है। तो डेफिनेटली यार ये कुछ फ़ोन है जो आप मार्केट में देख सकते हैं। हर बजट के अंदर मैंने आपको काफ़ी सारे फ़ोन्स की लिस्ट बता दी है। और आप लोगों को बताओ इनमें से सभी फ़ोन्स के जो लिंक है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, तो अगर खरीदना चाहते हो ना, नीचे जो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है आप उनका यूज़ कर सकते हो। तो आप लोग बताइए ना, आप लोग को इनमें से कौन सा फ़ोन सबसे ज़्यादा पसंद आया? क्या वो iPhone था या Realme का फ़ोन था या Micromax का फ़ोन था? ये बात नीचे कमेंट में बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.